आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello दोस्तों, हमें प्रश्न दिया गया है कि निम्नांकित में किस शब्द में तत्पुरुष समास है। हमारे पास यहाँ पे चार विकल्प दिए गए हैं। पहला विकल्प है वाचस्पति, दूसरा विकल्प है घनश्याम, तीसरा विकल्प है त्रिभुवन और चौथा विकल्प है चंद्रशेखर। हमें यहाँ पे बताना है कि इसका सही उत्तर क्या होगा। तो हम सबसे पहले देखते हैं कि तत्पुरुष समास किसे कहते हैं। तत्पुरुष समास किसे कहते हैं? तो वह समास जिसका उत्तर पद या अंतिम पद प्रधान हो उसे हम क्या कहते हैं? तत्पुरुष समास कहते हैं। क्या होगा? वह समास जिसका उत्तर पद या अंतिम पद अंतिम पद प्रधान हो उसे हम क्या कहते हैं? तत्पुरुष समास कहते हैं। और दिए गए विकल्पों में जो हमारा वाचस्पति है, क्या है? वाचस्पति, ये हमारा तत्पुरुष समास है। वाचस्पति का अर्थ क्या होता है? तो इसका अर्थ होता है बहुत बड़ा विद्वान। क्या अर्थ होता है इसका? बहुत बड़ा विद्वान, बहुत बड़ा विद्वान। यदि विकल्प में देखें तो हमारा पहला विकल्प क्या है? वाचस्पति। तो वाचस्पति में हमारा तत्पुरुष समास है, तो विकल्प पहला इसका सही उत्तर होगा। विकल्प दूसरा है घनश्याम, अर्थात जो श्याम वर्ण के बादलों के समान है उसे क्या कहते हैं? घनश्याम कहते हैं। और घनश्याम में हमारा बहुव्रीहि समास है। कौन सा समास है? तो इसमें हमारा बहुव्रीहि समास है। तुम्हारा विकल्प दूसरा नहीं होगा। विकल्प तीसरा है त्रिभुवन। तो त्रिभुवन किसे कहते हैं? तो तीन भुवनों का समाहार को हम क्या कहते हैं? त्रिभुवन कहते हैं। और इसमें हमारा दिग्गु समास है। कौन सा समास है? तो दिग्गु समास है। तुम्हारा विकल्प तीसरा भी नहीं होगा। और विकल्प चौथा है चंद्रशेखर। तो चंद्रशेखर का अर्थ क्या होता है? तो इसका अर्थ होता है जिसके शिखर पर चांद हो, अर्थात शिव। तो इसमें हमारा बहुव्रीहि समास होगा। कौन सा समास होगा? बहुव्रीहि समास। तुम्हारा विकल्प चौथा भी नहीं होगा। अतः हम कह सकते हैं कि हमारा जो विकल्प पहला है वो इसका सही उत्तर होगा।
CLASS 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।